हाय एवरीवन, आज मैं आप सभी के लिए लेकर के आई हूँ बहुत ही बढ़िया shimla mirch, आलू और प्याज की ज़बरदस्त सी सब्जी। तो चलिए बिना देरी के रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ दोस्तों मैंने 3 shimla mirch ले ली है, जिसे मैंने इस तरह से स्क्वायर पीसेस में कट कर लिया है। इसी के साथ 2 प्याज काट करके उनकी पेटल्स इस तरह से अलग कर ली है और 2 आलू लिए हैं जिन्हें मैंने डाइस में कट कर लिया है। तो सारी सब्जियों को काट करके मैंने अच्छी तरह से धो लिया था। अब सबसे पहले हम पैन में 2 बड़ा चम्मच तेल गरम करेंगे और इनमें हम कटे हुए आलूओं को डाल देते हैं और मीडियम फ्लेम रखते हुए आलूओं को हमें फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए आलूओं के ऊपर जब इस तरह का कलर आ जाएगा ना, तब हम इन्हें तेल से बाहर निकाल लेंगे। अब बचे हुए तेल में मैंने 1 बड़ा चम्मच तेल और डाला है, 1 छोटा चम्मच जीरा ऐड करेंगे और 2 तेज़पत्ते डालेंगे। अब इसी में हम डाल देंगे 1 बारीक कटा हुआ प्याज। तो प्याज को हमें ना हल्का सा भून लेना है ताकि ये गोल्डन ब्राउन सा हो जाए। अब इसमें हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ 2 बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने ऐड किया है। इसे भी हम 1 से 2 मिनट के लिए भून लेते हैं ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। और अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। तो यहाँ मैंने 2 टमाटरों को मिक्सर में पीस करके उसका पेस्ट तैयार कर लिया था। स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, 1 छोटा चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच यहाँ मैंने लाल मिर्ची का पाउडर ऐड किया है और 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड की है। इससे ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा आता है। आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर ऐड करेंगे और मसाले जले नहीं इसके लिए मैंने यहाँ 2 से 3 चम्मच पानी डाल दिया है। सारे मसालों को अच्छी तरह से पहले हम मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे कवर करके लो फ्लेम पर 5 से 7 मिनट पकाएंगे। इस तरह से कवर करके पकाने से मसाले बहुत ही अच्छी तरह से कुक हो जाते हैं। तो ये देख सकते हैं मसाले पक चुके हैं और बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है इसमें से। और ग्रेवी की रिचनेस बढ़ाने के लिए यहाँ मैंने 2 बड़ा चम्मच मलाई ले ली है, इसे हम डाल देंगे। तो अगर आपके घर में दूध की मलाई हो ना तो इसे ज़रूर से डालिएगा, इससे जो होता है ग्रेवी का टेस्ट और टेक्सचर दोनों ही चेंज हो जाता है। तो मलाई को भी अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद 2 मिनट के लिए इसे हम कवर कर देंगे ताकि मलाई के अंदर जो भी ऑयल है वो रिलीज़ हो जाए। और ये देख सकते हैं सतह पर तेल एकदम तैरने लगा है और ग्रेवी भी बहुत ही बढ़िया बनी है। अब इसके बाद हम फ्राई करके रखे हुए आलू इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही में जो हमने shimla mirch और प्याज काट करके रखे थे वो भी डाल देंगे। shimla mirch और प्याज को मैंने पहले नहीं फ्राई किया है, अगर इसे हम पहले से फ्राई कर लेंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा ओवर कुक्ड हो जाते हैं। साथ ही में 2 से 3 हरी मिर्च इस तरह से लंबाई में काट करके डाल देंगे और 1 छोटा चम्मच कसूरी मेथी ऐड कर देंगे। कसूरी मेथी से ना ग्रेवी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम ज़रूरत के अनुसार पानी डाल देते हैं, क्योंकि अभी हमें आलूओं को और सब्जियों को भी कुक करना है। तो पानी डाल करके अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे तब तक के लिए जब तक कि जो आलू है वो अच्छी तरह से पक नहीं जाते। तो यहाँ मैंने कवर कर दिया है और ये 7 से 8 मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। एक बार हम चेक कर लेते हैं।
तो देख ही सकते हैं ग्रेवी ऑलमोस्ट बन चुकी है सब्जी। तो आलू चेक कर लेते हैं, ये देखिए आलू अच्छी तरह से कुक हो गए हैं। तो आखिर में अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला का पाउडर। और अब हम आखिर में इसमें ऐड कर देंगे 2 बड़ा चम्मच टमाटो सॉस। टमाटो सॉस डालने से ना इस सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, साथ ही एक हल्की सी स्वीटनेस भी आती है। और साथ ही में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और बन करके तैयार है हमारी बहुत ही हेल्दी और डिलीशियस सी shimla mirch ki sabji. तो इस सब्जी को एक बार ट्राई ज़रूर करें, आशा है आपको पसंद आएगी। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.